क्या दस महीने बाद गाजा यूद में अब हमास जीतने लगा है? क्या जमीन के उपर इसराइल जीत रहा है और जमीन के नीचे हमास बाजी मार रहा है? ये दावे इसलिए के जाने लगे हैं क्योंकि उतरी गाजा में एक ऐसी सुरंग मिली है जिसमें रेलवे ट्रैक बिछे हुए हैं हैरान की बाद तो ये हमास इस ट्रैक पर ट्रेन दोडा रहा है जिसे मिसाईले और रॉकेट भरे पड़े हैं सुरंग में बूले ट्रैन हमास ने पल्टा युद्ध लगभग 11 वहीने से इसरेली सेना पूरी गासा में भयंकर हवाई और जमीनी हमले कर रही है लेकिन इसके बावजूद हमास इसरेली सेना पर जबरदस्ट पल्ट वार कर रहा है लगभग 350 दिन से इसरेली सेना पूरी गासा में चुन चुन कर हमास की स्तुरंगों को धमाकों से उड़ा रही है लेकिन उसके बावजूद हमास के स्तुरंगी लड़ा के इसरेली सेना टैंक, बुल्डोजर और बख्तर बंद वाहनों पर भेंकर हमले कर रहे हैं यकीन करना मुश्किल है, लेकिन हमास की स्तुरंगों के बारे में ऐसा खुलासा हुआ है जिसने परधान मंतिर नेतनियाहू के होश फाकता कर दिये है इसरेली सेना ने दावा किया है कि हमास की स्तुरंगों में रेलवे ट्रैक मिले है जिसे ये साबित होता है कि हमास की स्तुरंग नेटवर्क के बारे में जितना इसरेली सेना जानती थी उससे कहीं ज़ादा पेचीदा और विशाल स्तुरंग नेटवर्क हमास के पास मौजूद है हम आपको एनिमेशन के जरिये समझाने की कोशश कर रहे हैं कि हमास के स्तुरंग में रेलवे नेटवर्क कैसे और ये कैसे काम करता है हमास की स्तुरंगों से जुड़े एक्सपर्ट के मताबिक उतरी गाजा और मध्य गाजा में जो स्तुरंगे इसरेली सेना को मिली है उन स्तुरंगों में रेलवे ट्रेक बिशे हुए हैं दावों के मुताविक रेलवे ट्रेक वाली इन सुरंगों में चलने वाली दो से तीन बॉगी वाली ट्रेनों में मिसाइल और रॉकेट फरे हुए हैं दावा किया गया है कि इन सुरंगों में हमास के कमांड सेंटर मौजूद हैं जहां से हमास के सुरंगी लड़ा के सुरंग से निकल कर इसरेली सैने को और टेंगों पर भीशन हमले कर रहे हैं कुछ दावों के मताबिक हमास के सुरंग में एक से लेकर तीन किलो मिटर तक रेलवे ट्रेक बिचे हुए हैं जिन पर हमास के बूलेट टेंच चलती है सिन्वार निकला शातिर सुरंग से बूलेट युद्ध गाजा युद्ध में सुरंगों का जाल हमास की सबसे बड़ी ताकत साबित हुआ है दावे तो यहां तक ये गए हैं कि हमास ने नए चेफ याहिया सिन्वार ने अपने लड़ाकों को साफ आदेश दिये हैं कि सुरंगों से ही युद्ध करो सुरंगों से इसरेली सेना को ट्रैप में फंसाओ खान यूनुस के कसाई के नाम से कुखियात सिन्वार को सुरंग युद्ध में बेहद माहिर मना जाता है यही वज़ा है कि जब सैós सिन्वार हमास का चिफ वण है तब से लिए इस सेना पर सुरंगों से हमले बेहद तीज हुए हैं जरा हमास की तरफ से जारी इस वीडियो को देखिए जिसकी हर तस्वीर में इसरेल के टैंक और सैनिकों के चीठडे उड़ते दिख रहे हैं हमास के वीडियो में साफ देखा जा सकता है क्या हमास के लड़ा के बारुदी सुरंगो और बंबो इस्ञेल के मरकावा टैंग के नीचे लगाकर उसे उडा रहे हैं इस्ञेल के टैंगों से महzd 10 से 20 मीटर दूर मौजूद सुरंगों में मौझूद हमास लड़ा के रफा में इसी तरह से रॉकेट लॉंचर से इसरेली सेना पर हमला कर रहे हैं गोर करने वाली बात है कि रफा में इस वक्त हमास की केवल चार बेचेलियन ही बची होने का दावा किया गया है जो इस वक्त रफा में इसरेल पर हमला कर रही है गाजा शहर, दक्षणी गाजा, मद्द गाजा, रफा और खान यूनूस में इसरेली सिना दस महीनों से 90 फिस्दी से जदा सुरंगों को उड़ाने का दावा कर रही है लेकिन हैरानी की बात तो ये है, कि इसरेली सिना की नाक के ठीक नीचे हमास सुरंगों से आसानी से हमले कर रहा है यही वज़ा है कि इसरेली सिना के चिफ लेटेनेंट जनरल हर्जी हलेवी ने अपने टॉप कमांडरों के साथ मिटिंग में दो टुक कह दिया है कि हमे हमाज कि अवान ड्सारान को न्यार कीसत एक समय इस्राइली एक्सपर्ट में यह अनुमान लगाया था कि पूरे गाजा में सतह से पंद्राफिट से लेकर दो सफट नीचे तक करिब तीन सो मिल लंबी सुरंगे हैं मगर उनका यह अनुमान उस वक्त गलत निकला इस्रेली सेना के कोगाजा में धाई मिल लंबी सुरंगे मिली हैं जिसमें विशाल अंडरग्राउड फैक्टरिया पेंट की हुई सुंदर दिवारे टाइल्स वाली फर्ष, सीलिंग फैन और एसी समय लगजरी भूल भूलेया क पता चला है अनुमान के मताबिक सुरंगे 500 मिल से जादा लंबी हो सकती हैं इस्रेली डिफेंस फोस ने एक बड़ी करवाई में डेड़ हजा से जादा टनल शाफ्ट भी खोज निकाली है इन सुरंगों को बनाने में 6,000 टन कंक्रीट का इस्तमाल किया गया है जबकि 1,800 ट हो जाते हैं यही वज़ा है कि अब नेतनियाहू कमांडर की मीटिंग में साफ कह रहे हैं कि हमास का सफाया तभी होगा जब पूरे गाजा पट्टी में सुरंगों का सफाया होगा आप जरा इस वीडियो को देखिए खुदने दनाहू नक्षे पर समझा रहे हैं कि कैसे गाजा युद इसरेल के वजूद के लिए चैलेंज बन चुका है गाजा बौडर मिशर सीमा कैसे इसरेल के लिए जी का जज़ाल बन चुका है आप इसे हमास के गाजा मेट्रों से सम सुरंगों का ऐसा निटोर्क है जिसने 11 महीने की जंग के बाद भी इसरेली सेना समझ नहीं पाई है हमास के सुरंगों से जुड़े इस्रेली एक्सपर्ट के मताबिक सुरंगों के जाल को समझने और समझाने के लिए हमास ने एक हैंडबुक बना रखी है जो हमास के सुरंग लडाकों को दी जाती है इस हैंडबुक के आधार पर सुरंग का सिस्टम काम करता है अगर इस्रेली सेना सुरंग के दरवाजों को खोलती है तो उसमें आचोमेडिक भम धंधमाके होते हैं जिसे इस्रेली सैनिक कई बार मारे जाते हैं हमास के हैंड बूक के मताविक सुरंग पर एजरी ली मिसाईलों का मामूली असर होता है कभी-कभी मिसाईल बे असर साबित होती है IDF को उतरी गाजा के नीचे बीची सुरंग के अंदर रेलवेर ट्रैक मिला है IDF के मताबिक गाजा डिवीजन, उत्री गाजा ब्रिगेड और यह लोम यूनिट के इंजिनेरिंग सैनिकों ने हमास टेन का पता लगाया है दावा किया गया है कि हमास हैंडबुक में सुरंग आपरेशन के पूरी जानकारी दी गई है रिपोर्ट के मताबिक हैंडबुक में बताया गया है कि सुरंग के अंदरंग धीरे में चलते समय लड़ाकों को इंफ्रारीड से लैस, नाइट विजन, चश्मे के जरूरत होती है लड़ाकों को भूमी गतने टिवर्क के भीतर हत्याच जलाने के तरीक के बारे में साउधानी बरतनी होती है ये भी हमास हैंडबुक में बताया गया है चरनल, बैटल, एस्टेट जी के जरीए हमास हैंडबुक में इसरेली मिसाईलों को तबाह करने का प्लैन तक बताया गया है हमास के हमले का ये वीडियो देखिए इन वीडियो में हमास ने इसरेली सेना पर हमले का दावा किया है गाजा में तेल, अलहवा इलाके में इसरेली बुल्डोजरों और सैनिकों को हमास ने तबाह किया है इसे वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि हमास के लड़के इसरेल के उस बुल्डोजर को थमाके से उड़ा रहे हैं जो बारूदी सुरंगों को तबाह कर रहा था हमास के लड़ा के सीधे सीधे पीम नितर्याहू को चेताउनी दे रहे हैं कि गाजा में इसरेली सेनिकों का कबरिस्तान बन जाएगा और हमास हर हाल में गाजा जंग जीत लेगा कुल मिलाकर हमास के सुरंग इसरेली सेना के लिए ऐसी चुनोती बन चुकी है जो लगबक 11 महीने की जंग के बाद भी इसरेली सेना के सामने सबसे बड़ा चेलेंच है कर दो